नमस्कार दोस्तों, दोस्तों मंगेश यादव का एंकाउंटर एक बार फिर सुर्खियों में आ गया है मंगेश यादव के एंकाउंटर पर एक बार फिर से सवाल खड़े होने लगे हैं और ऐसे ऐसे नए सवाल सामने आए हैं जो हुश उड़ाने के लिए काफी है समाजवादी पार्टी के राश्ट्रिय अध्यक्ष अकलेश यादव ने समाजवादी पार्टी के कार्याले पर प्रेस कॉन्फरेंस की और प्रेस कॉन्फरेंस करके अकलेश यादव ने कई गंभीर सवाल खड़े कर दिये हैं ये सवाल खड़े हुए हैं उत्तरप्रदेश की पुलिस पर, स्टीएफ पर और उत्तरप्रदेश की सरकार पर वो सवाल कौन से हैं, वो गंभीर आरोप कौन से हैं, उनके बारे में आज आप से बात करेंगे दोस्तों ये वो सवाल जो आपके सामने है अखलेश यादव के गंभीर आरोप अखलेश यादव ने कहा कि ब्रैंडेट कंपनी का महंगा बैग कहां से आया मंगेश यादव के पास एक विदेशी कंपनी का बैग कहां से आया और उस बैक के अंदर नए महेंगे ब्रेंडेट कपड़े कहां से आ गए वो कपड़े बिलकुल नए थे वो कपड़े कहां से आए अखलेश यादव सवाल पूछते हैं उस तस्वीर पर आपको भी याद होगी जो डीके शाही की तस्वीर है जिसमें वो बात्रूम स्लीपर्स यानि की फ्लिप फ्लॉप पहने हुए हैं सवाल है कि आखिर चप्पल पहन कर एंकाउंटर कौन करता है कैसे एंकाउंटर होता है अखलेश यादव ने पूछा कि आखिर ये कैसी होशियारी है और वो बाइक जिसकी बहुत ज़्यादा चर्चा है बाइक चोरी हुई F.I.R. कई दिनों बाद दर्ज हुई ये भी एहम सवाल है दोस्तों और उत्तर प्रदेश में अकलेश यादव ने कहा कि उत्तर प्रदेश में कई एंकाउंटर पर सवाल खड़े हुए है और इन एंकाउंटर में ज्यादा तर PDA परिवार के लोगों की जान गई है अखलेश यादव ने कई गंभीर सवाल उठा है ये तो बात हो गई उनके सवालों की आरोपों की और अब मैं अखलेश यादव का बयान आपको सुनवाना चाहता हूँ की समाजवादी पार्टी के कार्याले में प्रेस कॉन्फरेंस के दर्मियान अखलेश यादव ने क्या कुछ कहा जो मंगेश यादव की हत्या हुई है गाउं से लेकर के आसपास के लोग जानते हैं कि पुलिस रात में आई ती उठा ले गई पुलिस उठा करके ले गई गई स्टी एफ और सोचिए आप कैसी कहानी गड़ी गई कि उसके पास नया बैग था अमेरिकन टूरिस बैग बताए गया और जब बैग खोला गया तो उसमें भी कपड़े नए मिले शोरूम से ख़लीते हुए और जो मोटर साइकल मिली सुनने में आ रहा है कि जो मोटर साइकल जिसकी चोरी हुई थी कई तुनों वाद एफ आ लिखी गई और उसके घर परिवार के लोगों के मा का इनको दर्द समझ में नहीं आ रहा है बेहन के आशू नहीं समझ में आ रहे है और सोचिए कैसा दिमाख इनका सरकार ने कैसी हुश्यारी दिखाई कि चपल में इनकाउंटर कर दिया बताई आप किसा दिमाख है नों का क्या हुश्यारी दिखाई कौन नहीं तस्वीर देख कर गे बता सकता है कि ये जूटा इंकाउंटर हुआ था और ये पहला जूटा इंकाउंटर नहीं है यूपी का तमाम इंकाउंटरों पर उंगली उठी है दोस्तों ये अखलेश यादव का वो बयान है जिसमें वो सवाल खड़े करते हुए नजार आरे इसके अलावा अखलेश यादव की आज की प्रेस कॉन्फरेंस में दोस्तों आयोध्या का भी मुद्धा खूब उठा अखलेश यादव ने ये कहा कि दोहजार सताइस में जब उनकी सरकार आएगी तो वो विकास की नई अबारत लिखेंगे और अयोध्या का भी नए सिरे से विकास करेंगे दोस्तों सवाल उठते हैं दो एहम बातों पर आपसे बात करनी है अखलेश यादव इतने कॉन्फिडेंट है कि दोहजार सताइस में उनकी सरकार आ रही है दोहजार सताइस में बीजेपी चली जाएगी और अखलेश यादव उत्तर परदेश में सत्ता पर काबिस हो जाए यह जो विश्वास है यह confidence अकलेश को कहां से आता है यानि दोस्तों गुजरात लॉबी और उत्तर प्रदेश के बीच तमाम रसाकशी देखने को मेरी अकलेश यादव confident है कि 2027 में उत्तर प्रदेश की जनता समाजवादी पार्टी पर विश्वास करेगी आप गोर कीजिए दोस्तों चार जून के बाद अकलेश यादव की प्रेस conference का जो तेवर है अकलेश यादव का जो मिजाज है जो अंदाज है वो बिलकुल बदला हुआ है अकलेश यादव अलग-अलग मुद्दों पर आक्रामक है उत्तर प्रदेश की सरकार को घेर रहे हैं चाहे मंगेश यादव का encounter हो आयोध्या में जमीनों की खरीद फरोग तुम्हें फर्जी वाड़ा हो पेपर लीग का मसला हो तमाम मसलों पर अकलेश यादव बेबाकी स अपनी बात रख रहे हैं और उनका जो अंदाज है वो भारती जनता पार्टी को बेचैन कर रहा है दोसों अखलेश यादव जानते हैं कि गुजरात लौबी दोहजार सताइस में किसी भी कीमत पर योगी आदित्यनाथ को उत्तर प्रदेश में तीसरी बार कुरसी पर नही बैठने देना चाहती और अक्लेश यादव भी इस बात को समझ रहें बखु भी समझ रहें और इसी वज़ए से इसी वज़ए से उत्तर-प्रदेश में जो तमाम मसले हैं जिन मसलों को उठाने का काम विपक्ष करता है उन मसलों को अखलेश यादव आक्रामक्ता के साथ उठा रहे हैं 2024 में अखलेश यादव का PDA कार्ड हिट हो गया उत्तर प्रदेश में 37 सांसद मिल गए ये भी अखलेश यादव के confidence की एक बड़ी वज़े है आज जिस अंदाज में अखलेश यादव ने press conference की है दोस्तों ये अंदाज बताता है कि उत्तर प्रदेश में जो सियासी घमासान है 2027 बाज में है दोस्तों उससे पहले उत्तर प्रदेश में 10 सीटों का विधान सभा उप्चुनाओ है उससे पहले अखलेश आदो का जो तेवर है और आयोध्या के मुद्धों को उठाना मिलकीपूर में उप्चुनाओ है अंबेटकर नगर की कटहरी में उप्चुनाओ है दोस्तों प्रयाग राज में भी उपचुनाओ है यानी उपचुनाओ भी अखलेश आदो के फोकस में है और वो अखलेश आदो जिन्होंने अयोध्या की सीट जीती है आउधेश प्रसाद जहां से चुन कर सांसद बने हैं अखलेश किसी भी कीमत पर मिलकीपुर की सीट को जीतना चाह आते हैं शायद अखलेश आदो का या अक्रामक तेवर अयोध्या को लेकर जो बाते उन्होंने रखी जो मुद्धे उन्होंने उठाए इसके पीछे भी खास वज़े हैं कि अयोध्या फोकस में है और दूसरा मंगेश आदो का एंकाउंटर जिस तरह से हुआ उस पर बार अखलेश आदोर सवाल उठा रहे हैं सरकार को घेर रहे हैं यानि अखलेश आदोर का confidence ये बताता है कि उत्तर प्रदेश में सियासी माहौल जिसका तापमान बढ़ा हुआ है सियासी लडाई जो बढ़ती जा रही है वो उत्तर प्रदेश में बड़ी दिल्चस्प होने वा हैं बलकि पूरी ताकत के साथ मैदान में नजर आएंगे